Hello viewers, welcome to my channel. आज के इस स्टॉक रिपोर्ट में हम मेजर FMCG stocks के बारे में बात करेंगे जिनमें आप अपना इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर आप कोई भी डिटेल को नहीं मिस करना चाहते तो आप इस वीडियो के एंड तक जरूर बने रहे। तो बिना देरी के चलिए शुरू करते हैं। For multibagger stocks recommendation, swing momentum trades, stock portfolio creation, contact us at stockprotips@gmail.com। तो चलिए हम इन मेजर FMCG stocks के बारे में जानते हैं। अगर हम मार्केट कैप को कंसीडर करते हैं तो यहाँ पे ITC number 1 position पे आता है। इसके बाद हम Dabur को नंबर 2, गोदरेज JCP को नंबर 3 और MARICO को नंबर 4 पोजीशन पे देख पाएंगे। इंडस्ट्री वाइज देखें तो ITC अपना काम टोबैको सेगमेंट में करता है, जबकि Dabur कंज्यूमर केयर प्रोडक्ट्स बनाती है और MARICO और गोदरेज JCP FMCG product बनाने में ज़्यादा फोकस करती है। ITC cigarette segment में लगभग 47% का कारोबार करती है, जबकि वो अदर सेगमेंट में 21% और एग्रीबस में 15.5% का कारोबार करती है। Dabur कंज्यूमर केयर में 82.78% का कारोबार करती है और ये फूड्स और रिटेल में भी कारोबार करती है। MARICO का जो टॉप सेगमेंट है वो इंडिया से आता है, इसमें वो 78.46% का कारोबार करती है, जबकि ये इंटरनेशनली 21.54% का कारोबार करती है। जबकि गोदरेज JCP India में से 53%, अफ्रीका में से 22% और इंडोनेशिया में से 13% का अपना कारोबार करती है। तो आगे हम इन कंपनी के फिनेंशियल रेशियो को कंपेयर करते हुए इनका इन्वेस्टमेंट वर्थीनेस के बारे में पता करेंगे। यहाँ पे अगर हम इन मेजर FMCG players का प्राइस टू अर्निंग रेशियो को कंपेयर करते हैं तो आप ITC को एक फेयरली वैल्यूएशन पे देख पाएंगे, क्योंकि इसका PE currently 30.86 के अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। इसके बाद हम गोदरेज JCP को सेकेंड पोजीशन, MARICO को थर्ड पोजीशन और Dabur को फोर्थ पोजीशन पे देख पाएंगे, क्योंकि इन सब के PE ज़्यादा है, इस वजह से ये तीनों stock currently highly expensive category में आप देख सकते हैं। अगर हम इन चारों स्टॉक्स का price to book value ratio को कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे आप फिर से ITC को इसके बुक वैल्यू से लोएस्ट मल्टीपल प्राइस पे अवेलेबल होता हुआ देख पाएंगे। इसके बाद आप गोदरेज JCP को देख सकते हैं, MARICO और Dabur फिर से फोर्थ और थर्ड पोजीशन पे आते हैं। इस वजह से हम Dabur और MARICO को करंटली वेरी हाई वैल्यूएशन पे देख पा रहे हैं। आगे अगर हम इन चारों स्टॉक्स का ROE को कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे आप MARICO को सबसे ज़्यादा रिटर्न जनरेट करता हुआ देख पाएंगे। इसके बाद हम Dabur को देख सकते हैं, थर्ड और फोर्थ पोजीशन पे गोदरेज जेसीपी और ITC आते हैं। लेकिन इन सब में जो डिफरेंस है वो काफ़ी कम है, तो आप इन चारों को ही एक इक्वल कैटेगरी में ला सकते हैं। आगे इनके ROC को अगर हम कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे आपको MARICO 53.81% का एक शानदार रिटर्न जनरेट करता हुआ दिख जाएगा। इसके बाद हम ITC को 41.9697% पे देख पाएंगे। तो ये दो स्टॉक करेंटली बाकी दो स्टॉक्स में से ज़्यादा रिटर्न जनरेट कर रहे हैं, तो ये आपके लिए एक इन्वेस्टमेंट वर्ती स्टॉक साबित हो सकते हैं। इनके सेल्स ग्रोथ को अगर हम यहाँ पे कंपेयर करते हैं तो फिर से हम MARICO को 8.92% का एक sales growth per year on an average generate करता हुआ देख पाएंगे। इसके बाद हम गोदरेज जेसीबी को 7.04% पे देख सकते हैं। थर्ड और फोर्थ पोजीशन पे हम ITC और Dabur को देख पा रहे हैं। MARICO में हमें सबसे ज़्यादा सेल्स ग्रोथ देखने को मिल रहा है, इस वजह से आगे आने वाले टाइम में हमें इसमें काफ़ी ज़्यादा प्राइस में एक एप्रिसिएशन देखने को मिल सकता है। तो अगर हम इन पांच फैक्टर्स को एक साथ कंसिडर करते हैं तो हमें MARICO सबसे अच्छा इन्वेस्टमेंट वर्थी स्टॉक के तौर पे दिखता है। इसके बाद हम ITC को नंबर सेकंड पे देख सकते हैं, गोदरेज जेसीबी को नंबर थर्ड और हम Dabur को currently fourth investment worthy stock के तौर पे देख पा रहे हैं। आगे हम इन सब कंपनीज के रिटर्न प्रोफाइल को कंपेयर करेंगे, जिन्हें हमें एक साफ तस्वीर मिल पाएगा कि डिफरेंट टाइम फ्रेम में इन्होंने कैसा रिटर्न को जनरेट किया हुआ है। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में FMCG sector में जो ग्रोथ था वो मोस्टली फ्लैट था, इस वजह से हमें इन सब स्टॉक के रिटर्न प्रोफाइल में मिक्स्ड रिजल्ट देखने को मिल रहा है। ITC ने लास्ट 1 वीक में अपना मूवमेंट को फ्लैट रखा हुआ है, जबकि इसने लास्ट 1 मंथ में 7.71%, ईयर टिल डेट में 5.61% और 1 ईयर में 16.24% का एक डिसेंट रिटर्न को जनरेट किया हुआ है। जबकि Dabur ने लास्ट 1 वीक में लगभग 3% का एक गिरावट देखा गया है। इसने लास्ट 1 मंथ में -5.696% का एक गिरावट को पोस्ट किया है, जबकि इसने ईयर 2019 में 4.33% का एक डाउनसाइड को पोस्ट किया है। इसने लास्ट 1 ईयर में आपको 26.1% का एक शानदार रिटर्न जनरेट करके दिया हुआ है। हम MARICO के केस में एक फ्लैट मूवमेंट को मोस्टली देख पाएंगे और इसने ईयर 2019 में लगभग 8% का एक डाउनसाइड को हम देख सकते हैं। इसने लास्ट 1 ईयर में 5.52% का एक बिलो एवरेज रिटर्न को जनरेट किया हुआ है, जबकि हम गोदरेज जेसीबी के केस में एक डाउन साइड को ज़्यादातर देख सकते हैं। इसने ईयर 2019 में 15.25% का एक डाउन साइड को पोस्ट किया है, जबकि इसने लास्ट 1 ईयर में 5.33% का एक डाउन साइड को पोस्ट किया है। तो इनमें से हमें यह पता चल रहा है कि अगर हम लास्ट 1 ईयर का परफॉर्मेंस को चेकआउट करते हैं तो यहाँ पे आप Dabur और ITC को ग्रेट परफॉर्म करता हुआ देख पाएंगे, जबकि MARICO ने पूरा साल जो मूवमेंट किया हुआ है वो मोस्टली फ्लैट रहा है। लेकिन गोदरेज जेसीबी के केस में ये इन्वर्स है, यानी कि इसने ज़्यादातर टाइम एक डाउन साइड को पोस्ट किया हुआ है। तो इस वजह से आप करंटली ITC और Dabur को बेटर परफॉर्म करता हुआ देख पाएंगे, जबकि MARICO में भी एक अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन आपको इस टाइम पे गोदरेज जेसीबी को अपना जो सेंटीमेंट है उसमें बियरिश सेंटीमेंट लेते हुए थोड़ा और वेट करना चाहिए, क्योंकि अभी भी इसमें गिरावट का सिलसिला जारी है। यहाँ पे आप इन कंपनी के लेटेस्ट फाइनेंशियल क्वार्टर के परफॉर्मेंस को कंपेयर कर सकते हैं। सबसे पहले अगर हम ITC के केस को कंसिडर करते हैं तो यहाँ पे आप इसके नेट सेल में 2.1% का एक अपसाइड को देख पाएंगे, जबकि हम इसके ईबीटा में 2.85%, इसके नेट प्रॉफिट में 8.61% और हम इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट में लगभग 0.53% का एक डिसेंट ग्रोथ को देख सकते हैं। आगे हम Dabur के केस में इसके नेट सेल में 3.49% का एक अपसाइड को देख पा रहे हैं, जबकि हम इसके ईबीटा और नेट प्रॉफिट में एक डाउन साइड को देख सकते हैं और इस वजह से हमें इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी 0.96% का एक डाउन साइड देखने को मिल रहा है। आगे हम MARICO के केस में इसके नेट सेल में 1.31% का अपसाइड को देख सकते हैं, जबकि इसने अपने ईबीटा में 18.66% और अपने नेट प्रॉफिट में 15.42% का एक शानदार अपसाइड को पोस्ट किया हुआ है। इस वजह से हमें इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी 2.74% का एक शानदार जंप देखने को मिल जाता है। आगे हम गोदरेज जेसीबी के केस में इसके नेट सेल में 2.07% का एक अपसाइड को देख सकते हैं, जबकि इसने भी MARICO के तरह ही ईबीटा में लगभग 25.03% का एक सिग्निफिकेंट अपसाइड को पोस्ट किया हुआ है। लेकिन हम इसके नेट प्रॉफिट में 26.69% का एक डाउनसाइड को भी देख पा रहे हैं। तो हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करने से पहले थोड़ा कॉशियस होना चाहिए। इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट में हमें 4.06% का एक अपसाइड देखने को मिल रहा है, लेकिन फिर भी हमें इस स्टॉक में करेंटली काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल जाता है। तो आपको इस स्टॉक में अपना इन्वेस्टमेंट करने से पहले थोड़ा सा वेट करना चाहिए। अगर आपके ट्रेडिंग सेटअप में कोई बुलिश मोमेंटम जारी होता हुआ आपको दिखे, तभी आपको दूसरे इंडिकेटर्स के साथ इसको कंफर्म करने के बाद ही आपको इसमें अपना लॉन्ग पोजीशन बनाने के बारे में सोचना चाहिए। इसके अलावा आप करंटली ITC और MARICO में एक अपसाइड को देख पा रहे हैं, इस वजह से आपको इन दो स्टॉक में अपना लॉन्ग पोजीशन बनाने के बारे में रिसेंटली सोचना चाहिए। जबकि हमें Dabur में अभी भी एक गिरावट का सिलसिला जारी रहता हुआ दिखाई दे रहा है, तो आपको थोड़ा वेट करते हुए इसमें भी एक बुलिश मोमेंटम जारी होने के बाद ही इसमें अपना नया फ्रेश लॉन्ग पोजीशन बनाने के बारे में आपको सोचना चाहिए।
यहाँ पे आप इन चार कंपनीज का शेयर होल्डिंग पैटर्न को कंपेयर कर सकते हैं। अगर आप ITC के केस को देखते हैं तो यहाँ पे आप सबसे ज़्यादा FII holdings को देख पाएंगे, क्योंकि इसमें 1124 FIIs ने अपना इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। इसके साथ साथ आप इस स्टॉक में 471 म्यूचुअल फंड होल्डिंग्स को भी देख पाएंगे, जो कि इसमें 8.31% का अपना होल्डिंग रखे हुए हैं। आप Dabur के केस में 624 FIIs के इन्वेस्टमेंट को देख पा रहे हैं, जबकि आप इसमें 30 म्यूचुअल फंड स्कीम्स का इन्वेस्टमेंट को भी देख सकते हैं। आप MARICO के केस में 574 FIIs और 27 म्यूचुअल फंड स्कीम्स का इन्वेस्टमेंट को देख पा रहे हैं, जबकि आप फाइनली गोदरेज JCP के केस में 718 FII holdings को देख पा रहे हैं और इसके बाद आप 63 म्यूचुअल फंड होल्डिंग को भी देख सकते हैं। तो इन वैल्यूज़ को देखने के बाद अगर आप FII holdings के बेसिस के ऊपर अपना इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेना चाहते हैं तो आपको MARICO को सबसे पहले कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि इसमें जो FII holdings है वो काफ़ी अच्छा है और इसके बाद हम इसमें एक शानदार म्यूचुअल फंड होल्डिंग्स को भी देख पा रहे हैं। जबकि इसके बाद आपको ITC को कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि इसमें FII count सबसे ज़्यादा है और इसमें हम म्यूचुअल फंड होल्डिंग को भी काफ़ी ज़्यादा देख पा रहे हैं। इसके बाद आपको Dabur को थर्ड पोजीशन पे कंसिडर करना चाहिए और फाइनली आपको गोदरेज JCP को कंसिडर करना चाहिए। गोदरेज JCP काफ़ी अच्छा स्टॉक है, लेकिन इसमें करंटली काफ़ी ज़्यादा डाउन साइड की सिचुएशन फॉर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस वजह से आपको इसे लास्ट पोजीशन के लिए कंसिडर करना चाहिए।